हेलो दोस्तो मैं हूँ अमित, स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके इस वीडियो में हम जानेंगे कि ठंडी के मौसम में ट्रेन में AC नहीं चलती फिर रेलवे उसका चार्ज यात्रियों से क्यों लेती है दोस्तो ये question कभी ने कभी हर किसी के दिमाग में जरूराया होगा इसलिए इसके बारे में आप सभी को पता होना जरूरी है दोस्तो बात करें ट्रेन में लगे AC की तो या घरों में लगे AC के जैसे नहीं होते हैं आपको कोज के बाहर लिखा दिखा होगा जिस पर लिखा रहता है वातानुकूलित कोज। दोस्तों इसका मतलब सिर्फ ठंडा करना नहीं होता है। इसका मतलब हुआ कि वाता वरण के अनुकूल यानि कि गर्मी में ठंडी और ठंडी में गर्मी देने वाला कोज। गर्मियो के माध्याम से पूरे कोच में ठंडी हवा पहुचाते हैं. और जब शर्डियों में बाहर का टेंपरेचर एक से दो डिग्री तक रहता है, तब भी कोच के अंदर 18 से 20 डिग्री का टेंपरेचर मेंटेन रहता है. अब सोचिए कि कैसे. दोस्तो ठंडी के मौसम में इस 18 से 20 ड के AC चलते हैं और अपनी जरूरत के अनुसार काम करते हैं इसलिए इन्हें वातान उकूलित कोच कहा जाता है और सर्दियों में भी railway AC का चार्ज लेती है क्योंकि इसे चलाने में electricity का खर्च आता है दोस्तों इसमें लगे heater एक अलग type के heater होते हैं या हमारे घरों में लगने वाले room heater से बिलकुल अलग होते हैं क्योंकि इसमें लंबे समय तक रहने के बाद भी शरीर को कोई नुकसान नहीं होता है इसके उपर हम एक अलग से डीटेल वीडियो लाएंगे जिसमें आप सभी को बताएंगे कि ट्रेन के AC कोच में लगे heater कैसे काम करते हैं दोस्तों उमीद करते हैं आपको चीजे समझ में आ गई होगी कि शर्दियों के मौसम में AC नहीं चलने के बाद भी रेलवे यात्रियों से पैसा क्यों लेती है इस वीडियो वस इतना ही वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजेगा और दोस्तों के साथ सेर जरूर कर दीजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद